Hello everyone, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी रेसिपी जिसे आप 8 मंथ प्लस बेबीज़ को दे सकते हैं, पालक का सूप। इसके लिए मैंने यहाँ पे 10 से 12 पालक के पत्ते लिए हैं, हाफ मीडियम आलू लिया है, हाफ मीडियम टमाटर लिया है और एक लहसुन लिया है। लहसुन यहाँ पे ऑप्शनल है। सारी चीज़ों को मैंने चॉप कर लिया है और इसे कुकर में डाल दूँगी। इसके बाद मैंने यहाँ पे स्वाद के हिसाब से नमक लिया है, एक चुटकी काली मिर्च पाउडर, एक चुटकी जीरा पाउडर डाला और अब इसमें 3 से 4 टेबलस्पून पानी डाल दूँगी और इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे। एक सीटी हो चुकी है, अब गैस को अब बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। कुकर के ठंडा होते ही सारी सब्जियों को मैंने एक मिक्सर जार में डाल दिया है और इसे ग्राइंड कर लेंगे। एक कढ़ाई में मैंने हाफ टी स्पून घी गर्म किया है और जैसे ही घी गर्म होगा मैं इसमें जो मिक्सचर तैयार किया है उसे डाल दूंगी और 2 टेबलस्पून पानी डाल दूंगी और इसे 2 से 3 मिनट तक अच्छे से कुक कर लूँगी। पालक में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो इसे हमें बच्चों को किसी न किसी फॉर्म में देना चाहिए। सूप एक अच्छा सोर्स है बच्चों को वेजिटेबल से इंट्रोड्यूस कराने का। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। मेरा बेबी इसे बहुत पसंद करता है, तो अगर आप चाहते हैं तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं। बन गया हमारा हेल्दी पालक का सूप। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को share. Thank you for watching.